नमस्ते, लेन्वित लक्ष्मी में आपका स्वाहत है आम के मोसम का शुरुवात में कच्चे आम के साथ एयाचार बनाए बहुत ही स्वाधिस्ट बनता है इसके लिए मैंने 300 ग्राम आम, 300 ग्राम गूड, मस्टर्ड सीट्स 3 टेबल स्पून, लाल मिच 5-6 स्वाधानसार नमक लिया आम को पहले धो के सुखा के चिलका निकल के पतला पतला काट लिया लंबा लंबा और गूड को काट लिया और एक मिक्सी जार में मस्टर्ड सीट्स लाल मिच और नमक डालके फाइन पाउडर बना लिया एक ग्लास का जार लिया उसमें लेयरिंग किया ये तीन इंग्रिडियंट्स को पहले गूड, बाद में अकच्चाम और मसाला डालके लेयरिंग किया इसको आप बाहर 15 दिन तक ये रहता है, फ्रिज में बहुत दिन ये रहता है ये इस्टेंटली काने वाला अच्चार है अच्चा सा ग्लास जार को ढखके, अच्चा सा हिला के पूरा इंग्रिडियंट्स मिलने तक चलाना चाहिए एक बार होने के बाद कवर करके इसको बगल में एक दिन के लिए रखना है और एक दिन के बाद चमच के सहाईता से मिलाना चाहिए चमच ड्रई रहना चाहिए ऐसा तीन चार दिन करने से ही ये अच्चा रड़ी हो जाता है ये वुकमा दाल चावल सब के साथ अच्छा लगता है जरूर ट्रई करिए और कमेंट करिए सब्सक्रेब मैं चानल थैंक यू